तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, दस हज़ार पाँच सौ रुपये का लोन जो मेरा ये बैंक खाते में आ चुका है और ये पूरा का पूरा मैंने पाँच महीने के लिए लिया था, जिसकी ईएमआई चौबीस सौ पंद्रह रुपये की थी, ठीक है। और यहाँ पर मैंने इसकी एडवांस में ईएमआई बहुत भरी हुई है, तो अब मेरी जो ईएमआई हो जाएगी वो जाएगी एक जनवरी 2024 को, क्योंकि दोस्तों मुझे थोड़ा पैसों की नीड थी, मैंने उस वक्त इससे लोन लिया था, बट नीड ख़त्म हो गई, इसलिए मैं इसका पैसा जल्दी जल्दी रीपेमेंट कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने टोटली तीन ईएमआई पे कर दी हैं, एक दो ईएमआई बची हुई हैं, तो ये भी मैं पे कर दूंगा जनवरी फरवरी के महीने में, ये मेरा लोन क्लोज हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर यहाँ पर एक सवाल है, देखो काफ़ी लोग क्या करते हैं कि लोन अप्लाई कर देते हैं और लोन अप्लाई करने के बाद उनका जो अप्रूवल का समय होता है ना, वहाँ पर ये अटक जाता है, मतलब कि डॉक्यूमेंट चेक वगैरह होते हैं, वहाँ पर अटक जाता है, तो काफ़ी लोग घबरा जाते हैं। और कमेंट में काफ़ी लोगों ने पूछा भी है कि सर इसका जो लोन है, जब हम लोन इससे लेते हैं तो इसका लोन कितने दिनों में बैंक में आ जाता है, तो इस पर ये वीडियो पूरा होने वाला है। तो देखो भाई मैं अपना बताऊं, देखो ये पैसे जो आए थे वो आते हैं एन ई एफ टी के ज़रिए, ठीक है, और एन ई एफ टी में टाइम लगता है, समझ गए। अब यहाँ पर क्या है, देखो जैसा कि मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ कि जितनी भी आर बी I registered कंपनियाँ होती हैं, ठीक है, वो शनिवार और रविवार दो दिन छोड़कर आप कभी भी यहाँ पर अप्लाई करो, लोन आपका जल्दी मिलने के चांस रहते हैं, ठीक। और अगर आप शनिवार को यहाँ पर अप्लाई कर दोगे लोन, तो ये मान लो शनिवार आपका दिन चला गया यूं ही, और रविवार भी आपका दिन यूं ही चला जाएगा, ठीक है, और सोमवार को ही पैसे आपके बैंक में क्रेडिट किए जाएंगे। तो ऑलमोस्ट अगर मैं बताऊं कि इन कंपनी में कितना पैसा लगता है, तो देखो भाई मेरा जो पैसा है वो आया था छत्तीस घंटे में, ठीक है। अब छत्तीस घंटे में क्यों आया था, देखो भाई मैंने सुबह के टाइम में अप्लाई किया था, वो भी रविवार को, ठीक है। तो रविवार को तो बंद ही रहती कंपनी, ठीक है ना। तो रविवार को सुबह बारह घंटे हो गए, रात के भी बारह घंटा हो गया, चौबीस हो गया। और सोमवार को, सोमवार को शाम को, तकरीबन शाम को आया था ये पैसा, ठीक है। अब भाई ये पता नहीं है मुझे कि कितने बजे आया था, दस बजे या बारह बजे, क्योंकि मैं नाइट में सो गया था। लगभग लगभग ये दस बजे के आसपास आया होगा पैसा, क्योंकि मैं उस दिन जो कहीं पर गया था।
अपनी रिश्तेदारी में, तो मैं जल्दी सो गया था। तो जब सुबह देखा था मॉर्निंग में तो ये पैसे जो है मेरे बैंक खाते में क्रेडिट हो गए थे। दस हज़ार पाँच सौ रुपये में मेरे बैंक में आए थे, नौ हज़ार आठ सौ कुछ पैसा आया था भाई, वो याद नहीं है, बट अंठानवे सौ आप पकड़ के चलो, ठीक है। सात सौ रुपया इनका कुछ प्रोसेसिंग फीस वगैरह वगैरह कट हो गया था। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि आप जब भी लोन अप्लाई करते हो इस एप्लीकेशन में instamoney में, तो याद रखना सबसे पहले आपका सिबिल 750 से ऊपर होना चाहिए। अगर आपका सिबिल स्कोर कम होगा तो यहाँ पर आपका लोन भी रिजेक्ट हो सकता है, हो जाए, और 199 रुपीज़ भी आपका चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पर 199 रुपीज़ के चार्ज लिया जाता है। वैसे मैं आपको बता दूं कि मैं इस एप्लीकेशन से दो बार लोन ले चुका हूं। एक बार मैंने छब्बीस हज़ार का लिया था लोन, ठीक है, और दूसरी बार मैंने दस हज़ार पाँच सौ का ही लिया। नीट के हिसाब से पैसा लेता हूँ मैं, मुझे ज़्यादा पैसों की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। तो अभी क्या हुआ कि ये जो लोन है चौबीस से छत्तीस घंटे मेरे पास में आया था, मैंने आपको बता दिया। तो जिन भाइयों का जो क्वेश्चन है कि भाई instamoney का पैसा कब तक बैंक में आता है अप्रूवल के बाद, ठीक है, तो मैं आपको बता दूं फाइनली अप्रूवल के बाद आपका जो पैसा है चौबीस घंटे में बैंक में ट्रांसफ़र हो जाता है। अगर इन केस ऐसा नहीं होता है तो आपको यहाँ पर बहत्तर घंटे तक वेट करना है, आपका पैसा 99% क्रेडिट हो जाएगा। और फिर भी नहीं होता है तो आप इनकी टीम से एक बार बात कर सकते हैं, समझ गए। लेकिन याद रखना शनिवार और रविवार अगर ये दोनों दो दिन आप गिन रहे हो तो ये इसको छोड़ दो, ठीक है। अगर आप शनिवार को अप्लाई करोगे तो वो दिन छोड़ना पड़ेगा, रविवार का भी छोड़ना पड़ेगा, सोमवार से आपको बहत्तर घंटे गिनने पड़ेंगे, समझ गए दोस्तों, इस प्रकार से। तो ये है दोस्तों इसका फंडा। तो दोस्तों आपके मन में सवाल था कि कब पैसा आता है, तो बहत्तर घंटे आपको वेट करना पड़ेगा, पैसा 99% आ जाता है। और किसी किसी केस में तो ऐसा भी मैंने देखा है कि ये एक एक हफ्ता भी लग सकता है, समझ गए, सात दिन भी ये ले ले जा सकती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जितना लंबा टाइम जाएगा आपकी ईएमआई जो है आ, उतनी ही बढ़ा के दी जाएगी। जैसे कि अभी मान के चलो मैंने सत्ताईस तारीख, जैसे मान के चलो मैंने पंद्रह तारीख को अप्लाई किया, ईएमआई है एक तारीख की नेक्स्ट महीने, और मेरा लोन आया तकरीबन तीस तारीख को, तो ऐसा नहीं है कि एक तारीख को ईएमआई भरना पड़ेगा, नहीं नहीं, वो अपने आप एडजस्ट करके वो कैलकुलेट करके आपको बता देते हैं, ठीक है। तो भाई ये है वो एप्लीकेशन जिसका नाम है instamoney, और जो आपके मन में डाउट था वो भी मैंने इस वीडियो में आपका सॉल्व कर दिया। आप फिर भी अगर कुछ और पूछना चाहते हो तो पूछ सकते हो कमेंट करके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।